कशे हो दोस्तो में में बन नहीं से तुम्हें बताना चाहता हूँ सांकिफिक तोर पे अच्छी सहे के लिए सुबा वाक करना बहुत ज़रूर है कुछ नहीं तो कम सकर मादा घंटा सुबा उठके फ्रेश एर में अर्ली मौनिंग वाक की जाना चाहिए करना चाहिए थोड़ा पसीना बहाना चाहिए ये सहे के लिए बहुत ज़रूर है और इससे ना सुफ हमारी नसे खुलती है पेरों में जाने आती है पूरी जिसम में हरकत होती है बलके दिल की धड़कने भी सही तरीके से काम देचे भी कितना जईफ आदमी अबाव सेविंटी वो भी आए सुबा अर्ली मौनिंग में तो ये अर्ली मौनिंग में वाक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अच्छी सहित के लिए फिटनेश के लिए मैं खुद रेगुलर बेसिस पे अर्ली मौनिंग वाक के लिए निकलता हूं और ये बहुत ज़रूरी थोड़ा बिस्तर छोड़के स्टीजन को जल्दी उठना चाहिए अर्ली वाक करना चाहिए फ्रेश एर में वाक करना चाहिए ये सहित के लिए बहुत ज़्यादा क्योंकि हेल्थ इस में वेल्थ अच्छी सहती सबसे बड़ी दौलत है तो रेगुलर बेसिस पे अर्ली मौनिंग उठके इंसान को वाक करना ही चाहिए अब यही गाड़न के देख लेजिए हजार फीट बड़ा यह गाड़न है कोई मौनिंग में आके बुक्स निस्पेपर पढ़ता है कोई खरी लो हो रहता के मुखतलीफ एक्सराइज करें देखे तीन जेटी से तो अर्ली मौनिंग उठके वाक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी देखे यह जिड़ हो रहत है आये कर रही है कि वह कर रही है तो यह अर्ली मौनिंग वाक सहित के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है लेकिन अब जो शहरों में रहते हैं लाएकि मुंबई तो उन्हें तो रात देट तक मुबाइल देखनी के आदत है टेलिविजन देखनी के आदत है नुकड़ पे गपशब करनी के आदत है जिसके जैसे ओर रात को लेट सोते है तो उठेंगे कहां से जल्दी जब लेट सोएंगे तो लेट उठेंगे जिसकी वजास से गौवर्मेंट ने तुझे बड़ी बेनेफिट दी इतना बड़ा ग हमें एक रुपिया नहीं देना है गौवर्मेंट सभी इसके खाच से बरदास्ट कर रही है और इतनी एच्छी हमें बेनेफिट मिल रही है इन सिटी लेके मुंबई उसके बावची तक हम नहीं उठेंगे और हम नहीं वाक पे जाएंगे तिर कशो किसी और का निया हमारा ह है और हमें अच्छी सहब के लिए लॉंग पीशफूल लाइफ के लिए हमें अरली मॉर्निंग उट के यतिने नोग पर जाना चाहिए यह मेरी सलारी इस इटिजन से बती है आप लोग खुद भी बहुत ज़्यादा समझ जारें रहें दाफिश से आप जारें लिए